अगर आपकी gas stove भी बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है और इसको निकालना मुश्किल हो रहा है तो वीडियो पूरा देखिए। इसमें मैं पूरा स्टोव क्लीन करने का तरीका मैंने बताया है। दूध चाय जो गिर जाता है और जल जाता है ये आसानी से नहीं निकलता, तो इसको हम बहुत आसानी से क्लीन कर पाएंगे और एकदम नए जैसा बना पाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले मैंने बेकिंग सोडा डाल दिया है इसमें और इसके बाद हम डिटर्जेंट पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो डिटर्जेंट पाउडर और बेकिंग सोडा दोनों को मिलाकर एक पेस्ट बना लीजिए और नींबू, ये तीनों को, नींबू, बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट पाउडर तीनों को मिलाकर एक पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद लगा करके 5 मिनट रखने के बाद ये देखिए इस तरीके से 3 ब्रश मिलता है आपको, ऑनलाइन मिल जाएगा। ये एक हार्ड प्लास्टिक का है, एक स्टील का है और एक कॉपर का है। तो कॉपर का जो है मैं पहले से इस्तेमाल कर चुकी हूँ, इसलिए ऐसे दिख रहा है। तो ये बहुत आसानी से क्लीन कर देता है ये वाला ब्रश, ये मेटल से बना हुआ रहता है। तो इस तरीके से हम लगाने के बाद इसको हम अच्छे से घीस लेंगे ब्रश से। जो यहाँ पर स्क्रू रहता है ना, वहाँ पे दूध, चाय, दाल का जो पानी है, चावल बनाते समय और कुछ कुछ जो भी लिक्विडी सामान गिर जाता है इसके ऊपर और जल जाता है और आसानी से निकलता नहीं है। तो ये देखिए मैं पेस्ट बना चुकी हूँ। इसमें डिटर्जेंट पाउडर, बेकिंग सोडा और थोड़ा सा नींबू का रस या फिर पानी डालें और इसका एक पेस्ट तैयार कर लें। और पेस्ट को जितने भी आपके गैस गंदगी है वहाँ पर इस तरीके से लगा के ऐसे रगड़ लें ये स्टील वाला ब्रश से। स्टील वाला जो ब्रश है बहुत आसानी से क्लीन कर देता है, थोड़ा थोड़ा आपको रगड़ना पड़ता है। तो अभी जो हमारा जो बर्तन मांजने वाला जो ब्रश होता है स्टील का, उससे भी हम थोड़ा सा रगड़ लेंगे ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। देखिए इस तरीके से चारों तरफ अच्छे से रगड़ने के बाद ये बहुत आसानी से जितना भी काला है, सभी डस्ट जमा हुआ है, ये निकल जाएगा। एक बार मैं पोंछ दूंगी थोड़ा सा एक कपड़े को गीले करके। इसी तरीके का क्लीनिंग वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर लें। तो अभी तक ये अच्छे से क्लीन नहीं हुआ है, ये चारों तरफ और ये जो स्क्रू के पास है सभी काला काला है। तो इसको हम फिर से दोबारा लगाएंगे इस तरीके से और फिर से हम दोबारा घिस देंगे। इसे रगड़ने के बाद आसानी से निकल जाता है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप आसानी से इसको ख़रीद सकते हैं। बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, नियरली 100 या 150 रुपीज़ का है। और जहाँ जहाँ बहुत ज़्यादा गंदा है कॉर्नर में इस तरीके से थोड़ा सा लगा के आप इससे घिस लीजिए। देखिए मैं चारों तरफ से पहले से मैं सभी गैस का बर्नर को साफ़ कर चुकी थी, एक ही बचा था। तो कपड़े जो है इसको गिला करके अच्छे से पोंछ लेंगे।
इस तरीके से 2 से 3 बार कपड़े को अच्छे से पानी में धोने के बाद इसको पोंछ लेना है। देखिए पहले कैसा था हमारा गैस बर्नर और अभी कैसे चमक गया है। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से गैस की स्टोव जो है इसको क्लीन कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा चमक गया है। आप जो साइड में कॉर्नर में होता है ना, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा तेल आटा वगैरह चिपक जाता है, इससे भी आप इस ब्रश से साफ़ कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा इसमें डस्ट जो गंदगी ऑयल है चिपक जाता है। और ये फ्रंट में हम जितना भी साफ़ करें साफ़ नहीं होता, तो थोड़ा सा गर्म पानी लेके इसको ऐसे ब्रश में वो जो पेस्ट बना हुआ था पेस्ट डाल के इस तरीके से आपको ब्रश से घिसना है। ऊपर का जो नॉब है इसमें भी बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, इसमें भी आप वही पेस्ट लगा के थोड़ा सा ब्रश से साफ़ कर सकते हैं।
पेस्ट लगा के ब्रश से घिसने के बाद इसके बाद आप साफ़ कपड़े से 2-3 बार पोंछिए।
देखिए इसमें ब्रश में ही चिपक जाता है जितना भी गंदगी, तो पूरी तरह से ये एकदम साफ़ हो चुका है। देखिए एकदम चमक गया है। इस तरीके से आप कितना भी पुराना या फिर कितना भी गंदा जो gas stove है इसको आप बहुत आसानी से नए जैसा बना पाएंगे। इस तरीके से आप एक महीने में एक बार साफ़ कर सकते हैं।